नमस्कार, आप देख रहे हैं mobile news 24। मैं हूं नुपुर सिंह और वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों का। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने दिया इस्तीफा, जहां 50 से अधिक मंत्रियों के साथ छोड़ने के बाद दबाव में यह फैसला लिया। प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचे अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी। अक्षय पात्र रसोई का किया लोकार्पण, जहां इस मौके पर उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद रहे। केंद्रीय मंत्री Mukhtar Abbas Naqvi ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने शायराना अंदाज में अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि वह आगे क्या करना चाहते हैं और वहीं कहा जा रहा है कि एनडीए की तरफ से उन्हें उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया जा सकता है। चीन आधारित वीवो मोबाइल कंपनी की भारत स्थित शाखाओं पर ईडी ने छापा मारा। वहीं इस पर चीन ने कहा है कि उसे कानून पर भरोसा है। कर्नाटक में भारी बारिश के चलते भूस्खलन से 3 की मौत हो गई। वहीं उडुपी और अन्य जिलों में स्कूल कॉलेज बंद किए गए। फिल्म मेकर लीना मनी मैकलाइट ने एक और विवादित ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने भगवान शिव और मां पार्वती की आपत्तिजनक तस्वीर शेयर की है। वहीं उसके बाद भाजपा नेता ने उन पर निशाना साधा है। देश में फिर बढ़ी कोरोना के मामलों की रफ्तार, जहां बीते 24 घंटे में 18,000 से ज्यादा लोग संक्रमित हुए। दक्षिण कन्नड़ जिले में मूसलाधार बारिश की वजह से भूस्खलन हुआ, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई। वहीं राहत कार्य के जरिए 3 लोगों को बचा लिया गया है। Kaali poster vivad पर मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि किसी की भी आस्था को ठेस नहीं पहुंचाना चाहिए। विपक्ष के राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी यशवंत सिंह सिन्हा आज लखनऊ दौरे पर पहुंचे और समाजवादी पार्टी के विधायकों से भेंट किया। बिहार के राजद प्रमुख लालू यादव के शरीर में कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है और बॉडी में 3 जगह फ्रैक्चर है। वहीं राबड़ी देवी ने कहा है कि दुआ कीजिए, चिंता नहीं। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में दिल्ली सरकार के मंत्री सत्येंद्र जैन पर जांच एजेंसी का शिकंजा कसता जा रहा है, जहां उन्हें कैबिनेट से हटाने की मांग को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में दायर की गई जनहित याचिका पर आज सुनवाई हुई। पंजाब के सीएम भगवंत मान गुरप्रीत सिंह परिणय सूत्र में बंद हैं, जहां दिल्ली के सीएम केजरीवाल ने बड़ी भाई की भूमिका निभाई। हरियाणा के 3 विधायकों को विदेश से हत्या की धमकी मिली है, जिसके बाद हड़कंप मच गया है। वहीं इस शक के घेरे में लॉरेंस बिश्नोई गैंग आया है। उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा है कि मोदी सरकार के कार्यकाल में विश्व में भारत की साख बढ़ी है और प्रगति हुई है।
झारखंड में शादी का झांसा देकर दुष्कर्म मामले में चाईबासा के ISM Anshuman राजहंस गिरफ्तार हुए और उनकी गिरफ्तारी कोलकाता से की गई। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में राज्य मंत्री परिषद की बैठक आज थी, जिसमें कई महत्वपूर्ण फैसलों पर मुहर लगी है। मध्य प्रदेश में बिजली गिरने से 11 लोगों की मौत हो गई है और पूरे राज्य में जमकर बारिश हो रही है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में कांग्रेस सर्वे के आधार पर टिकट देगी, वहीं सर्वे की रिपोर्ट आधार बने। जम्मू पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह ने श्रीनगर में स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा का अनावरण किया और कहा कि कश्मीर में यह प्रतिमा पूरे देश में शांति का संदेश होगा। मां काली पर दिए विवादित बयान को लेकर मचे बवाल के बाद बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अपनी पार्टी की सांसद महुआ मोइत्रा को नसीहत देते हुए कहा है कि कुछ करने से पहले लोगों की भावनाओं को समझें। बालों को झड़ने से रोकने के लिए बालों में प्याज और नींबू का रस बराबर मात्रा में लगाएं और धो लें। इससे जल्द बाल झड़ने की समस्या दूर होगी। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने सेंट्रल इंटेलिजेंस अफसर और अन्य पदों पर भर्ती निकाली। आवेदक Website mha.gov.in पर जाकर 30 July तक आवेदन कर सकते हैं। तो ये थी दिन भर की बड़ी खबरें। ऐसी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आप और आपके जानने वाले रह सके देश और दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट।